जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। तो फाइनली आज वो दिन आ गया जिसका कि इंतज़ार सिनेमा लवर्स को एक लंबे समय से था। बॉक्स ऑफिस के ऊपर Bollywood की दो बड़ी मूवीज़ का क्लैश देखने के लिए मिल रहा है। And just for a change इस बार ये बड़ा जो क्लैश है ये कोई साउथ की मूवी से नहीं है, बल्कि Bollywood की ही दो मूवीज़ के बीच में, और दोनों ऐसी मूवीज़ हैं जिनको कि हम लोग हैवी वेट की कैटेगरी में डाल सकते हैं। हैवी वेट की कैटेगरी में डालने से मेरा मतलब यह है कि दोनों ही मूवीज़ अपनी जगह पर काफ़ी अच्छी मूवीज़ हैं, काफ़ी बड़े बजट की मूवीज़ हैं, बड़े कलाकार हैं इस मूवी में, और अपने साथ एक बड़ी लेगेसी भी लेकर आ रही हैं। तो इसीलिए इन दोनों मूवीज़ में काफ़ी हद तक काफ़ी सारी चीज़ें कॉमन हैं। अब अगर हम लोग समझने की कोशिश करें इस वीडियो में कि इसका पहले दिन का कलेक्शन कितना होगा और सबसे बड़ी बात Advance Booking कितने की हुई है, उससे आप भी पता लगा सकेंगे कि किस मूवी को लेकर पब्लिक का क्या रुझान है। हालांकि मूवी की कहानी किसकी अच्छी है, किस में एक्टिंग अच्छी हुई है, ये तो हम लोग मूवी देख कर ही बताएंगे। बट अगर हम लोग समझने की कोशिश करें Advance Booking के थ्रू कि भाई किस मूवी ने कितना अपने आप को ऊपर उछाला है, तब आपको ज़रूर समझने में आसानी होगी किस मूवी की तरफ भीड़ ज़्यादा जा रही है। अगर हम लोग शुरुआत करें यहाँ पर Akshay kumar की OMG 2 से, देखिए इस मूवी के लिए कोई रास्ता आसान नहीं रहा है। जब से इस मूवी की घोषणा हुई है तब से ही इस मूवी को लेकर बातें चलती रही हैं कि यार इस मूवी को नेगेटिव उसमें लेकर जा रही हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें मसलन परेश रावल की, परेश रावल जी ने इस मूवी को करने से मना कर दिया था, जो कि फर्स्ट पार्ट में मुख्य किरदार में थे। उन्होंने सेकंड पार्ट को करने से ये कहते हुए मना कर दिया था कि उनको कहानी अच्छी नहीं लगी। अब ऑब्वियस सी बात है, परेश रावल जैसा बड़ा किरदार किसी मूवी को करने से मना कर रहा है, उसके बाद भगवान से संबंधित मूवी में कुछ एलिमेंट्स हैं, और उसके बाद ये बात सामने आ जाना कि कहानी अच्छी नहीं लगी, तो एक नेगेटिव माहौल इस मूवी को लेकर बन गया। इसके बाद सेंसर बोर्ड से जो गुत्थम गुत्थी हुई वो अलग ही थी। सेंसर बोर्ड से ए सर्टिफिकेट लेकर इस मूवी को रिलीज़ किया गया है, और जैसा कि पंकज त्रिपाठी ने भी बताया था कि ये मूवी मुख्यतः तेरह से सत्रह साल तक के बच्चों के लिए बनी है, और ऐसे में अब वही वर्ग इस मूवी को नहीं देख पाएगा तो उनको भी दुख होता है। तो क्योंकि ए सर्टिफिकेट मिला तो अठारह से कम के बच्चे नहीं देख पाएंगे इसको। तो ऐसे में Akshay kumar के लिए भी एक बहुत बड़ी असमंजस की स्थिति थी कि भाई किस तरीके से आगे बढ़ना है। बट हाँ, उन्होंने फैसला किया कि नहीं, हमको अपनी मूवी को जिस तरीके से वो बनी है उसी तरीके से दिखाना है, क्योंकि सेंसर बोर्ड इसमें करीब पच्चीस कट्स लगाने की बोल रहा था, तो उस कट को यहाँ पर ना दिखाते हुए इस तरीके से अब इस मूवी को आगे लेकर जाने का फैसला जो है वो किया गया। यहाँ पर अगर हम देखें तो Advance Booking के मामले में जहाँ पर कल टिकट्स की जो बिकने की जो गति थी वो काफ़ी धीमी थी। कल तक करीब कुल साठ पैंसठ हज़ार ही टिकट बिके थे, लेकिन अभी बीते चौबीस घंटे में एक बहुत बड़ा जंप देखने के लिए मिला है और एक लाख तेरह हज़ार के करीब जो है टिकट्स बिक चुके हैं। अगर हम टोटल टिकट्स की बात करें तो ये जो अमाउंट है पहुंच गया है करीब करीब तीन करोड़ तीस लाख पे पहुंच गया है, और जाहिर सी बात है ये एक अच्छा नंबर है। लेकिन अगर हम लोग इस नंबर से पहले दिन का प्रेडिक्शन निकालने की कोशिश करें तो थोड़ा सा आपको गणित समझ में आए, तो वो हम लोग अभी Gadar 2 के बारे में पहले बात कर लें, उसके बाद हम लोग करेंगे। Gadar 2 का अगर हम समझने की कोशिश करें तो Gadar 2 ने तो देखिए इतनी कमाई कर ली है जितनी कमाई कई सारी मूवीज़ पहले दिन करती ही नहीं है। मतलब हम यहाँ पर सिर्फ Advance Booking की बात कर रहे हैं, मूवीज़ तो इतना कलेक्शन भी नहीं निकाल पाती। मतलब आप ज़रा अंदाज़ा लगाइए कि इसके करीब करीब सात लाख बाईस हज़ार टिकट्स बिक गए, जहाँ पर OMG के मात्र एक लाख तेरह हज़ार टिकट बिके हैं, वहाँ पर इसके सात लाख बाईस हज़ार टिकट बिके हैं। तो आप ज़रा सोचिए इसके कलेक्शन किस मैग्नीट्यूड पे गया होगा। हालांकि यहाँ पर जो एवरेज टिकट प्राइस है वो इसका थोड़ा सा कम ज़रूर रहा है, जहाँ पर दो सौ सोलह रहा था OMG 2 का, तो दो सौ बारह रहा है Gadar 2 का। तो ऐसे में इसका जो टोटल कलेक्शन अभी तक Advance Booking से हुआ है पहले दिन का, वो हुआ सत्रह करोड़ साठ लाख रुपए। सत्रह करोड़, जी हाँ। बॉक्स ऑफिस की कोई भी पिछली मूवी ने, पठान को अगर हम हटा दें तो इतना बड़ा Advance Booking कलेक्शन नहीं निकाला है। तो जाहिर सी बात है ये अपने आप में एक बहुत बड़ा, बहुत प्रॉमिसिंग कलेक्शन करके निकाला हुआ है। बाकी उसके अलावा इसकी जो Advance Booking थी उससे पूरी उम्मीद थी कि वो ऐसा ही करेगी। अब अगर हम यहाँ पर समझने की कोशिश करें कि भाई दोनों ही मूवीज़ का जो एक प्रेडिक्शन की बात चल रही है कि कौन सी मूवी कितना कमाएगी पहले दिन, उसमें अगर आप देखें तो OMG 2 ने क्योंकि अब फाइनली साढ़े तीन करोड़ का कलेक्शन निकाला है, तो हम ये चीज़ें कह सकते हैं कि ये मूवी आठ से दस करोड़ रुपए का कलेक्शन निकाल लेगी। जो पहले हम छः से सात करोड़ का बोल रहे थे वो अब पहुंच गए आठ से दस करोड़ पे। जानता हूँ ये काफ़ी कम है, लेकिन देखिए OMG 2 को सबसे बड़ी टक्कर मिल रही है यहाँ पर Gadar 2 से, और उसे देखते हुए कहीं ना कहीं ये चीज़ जस्टिफाइबल लग रही है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करने की कोशिश करें Gadar 2 की, तो देखिए Gadar 2 के बारे में तो मैं कोई बार सेट कर ही नहीं सकता। सत्रह करोड़ का कलेक्शन इस मूवी ने Advance Booking में निकाल लिया है। इसके अलावा अभी भी Advance Booking इसकी चल ही रही है। तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि ये मूवी पहले जिसको कि पच्चीस करोड़ रुपये बताया जा रहा था कि कलेक्शन निकालेगी, ये मूवी तीस से पैंतीस करोड़ तक का भी कलेक्शन निकाल सकती है। और इसका कारण मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि जो सिंगल स्क्रीन्स हैं वहाँ पर Sunny Deol का क्रेज़ बहुत अलग है। जो छोटे कस्बे हैं वहाँ पर Sunny Deol का जो क्रेज़ है वो काफ़ी तेज़ है। तो ऐसे में Sunny Deol की मूवी अगर तीस से पैंतीस करोड़ का भी कलेक्शन निकाल ले तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ पर पहले दिन के हमारे पास Advance Booking दोनों के सामने है। एक OMG 2 ने साढ़े तीन करोड़ का कलेक्शन किया है, Gadar 2 ने साढ़े सत्रह करोड़ का किया है। अगर हम प्रेडिक्शंस की बात करें तो OMG के लिए आठ से दस करोड़ बताया जा रहा है, गदर के लिए बताया जा रहा है करीब तीस करोड़ के आसपास। अब देखना होगा कि आज शाम होते होते तक क्या इनका कलेक्शन निकल कर सामने आते हैं। मेरे वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।